तो आज हम एक्सल से डिफेरेंट टोपिक एक कम्प्यूटर के कुछ इंपोर्टेंट एमसी कुई करने वाले हैं जो कि सभी कॉमिटेटिव एक्जाम्स में आज रते हैं जहां पर भी कम्प्यूटर होते हैं तो यह सारे कोसंस मैंने खुद से ही रखी होए हैं तो आप वीड इस ओल्सों नोने इस अप्प्यूटर के मॉनिटर है उसको दूसरे किस नाम से जानते हैं कि वह वी यूवी डी वी यू या फिर सिटीव कि इन चारू में से ग्री या कहा जाता है क्यों कंप्यूटर के मॉनिटर को इसका लाइट एंसरे है बेस जोसरा नाम है और वीडियो के फिल्फोन ऊहती है जो शोटी है वीडियोगास की तुमधास तो आपर पहर शल्ते हैं ऑरर finely थे साथे TB है, KB है, GB है, और MB है, इन options को देख के हमें इसको ascending order के अंदर रखना है, तो आपको मैं सबकी फुलफों बता रहता हूँ, TB stands for terabyte, KB stands for kilobyte, GB stands for gigabytes and MB stands for megabytes, तो first time आपे सबसे बढ़ा TB, फिर MB, TB के बाद MB नहीं आता, यह अगर इस तरफ होता, और GB अगर इस तरफ होत होता, तो यह result होता हमारा, तो फिल्हाल, A is the note, right answer, second, second B is note, right answer, क्योंकि MB एक छोटी unit है, और TB एक बड़ी unit है, इसको wrong order में रखा हुआ है, and last में है D, यह भी एक wrong answer है, wrong option है, सबसे बढ़ा तो आपे TB है, अब option number C हमारा है, right answer, क्योंकि सबसे बड़ी unit है, TB, फिर GB, फिर MB, बड़ी, फिर KB, अब चेकर थे, इसका right answer क्या है, तो इसका right answer है, आप आया है, option number C, तो फड़ा बड़ से अब थर को से ग्रव चलते है, यहाँ पर है, which of these stores more than data than a DVD, इसका बतलब है कि DVD से ज़्यादा, इन दीवे options में से, कौन सी DVD से, कौन सी disk ज्यादा data store करती है, क्या व value rate disc stores more than a DVD, फड़ा बड़ से next question कर चलते है, तो next question हमारा, 8 bit makes up, 8 bits, 8 bits, कितने के एकुल होता है, क्या वो 1 byte के एकुल होता है, क्या मेगा बाइट के एकुल होता है, यहापी kilobyte के, यहापी none of them, तो 8 bit मिल के यहाँ पर complete byte बनाते है, next question, देखो यह एकदम right answer हमारा, next question कर चलत क्या बोलते है, क्या एक्सकरजन है, या इंट्रक्शन है, या फिर वो इनमें से कुछ नहीं है, या फिर वो data या information है, कि जो output, जो computer जो हमें output देता है, वो एक data भी हो सकता है, और information भी हो सकता है, और data और information के बीच में अगर आपको difference जाना है, तो आप comment कर दीजिएगा, मै मैं data और information के बीच में एक अलग से separate video बनाऊगा जिसके अंदर आपको मैं data और information के बीच में आपको complete difference आपको मैं बताऊगा तो data and information is the right answer so thanks for watching तो ये थे हमारे 5 questions जो की competitive exam को देखे हमने इसको बनाए थे और आप हमें comment के बताओ कि आपने 5 में से कितना score आपने किया तो जितना भी आपको score बना वो आपको comment करतीजिए अगर आपको इसमें in questions में से आपको को specific topic के उपर आपको वीडियो चाहिए हो तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि data और information के वीडियो को difference आपको जानना है तो आप comment करतीजिएगा मैं दोनों के बीच में आपको difference जुरू बताऊंगा मैं इसी डाइप से अगर आपको इन 5 questions में से किसी भी question पे एक separate अलग से वीडियो बनाना समझेना आप topic तो आप मुझे बता झाल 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 झाल